कि असलाम अलेकों हसर में मूझ फ्रॉं पॉपर्टी सर्विस्टेट जैसा के सब्सक्राइब जानते मैं आपको डी एचे गुज्रावाला की मार्किट प्राइसिस के हवाले से अब्रेट करता हूं जिसमें ऑल कैटेगरी फाइल्स की होती है और प्रॉड्स की होती है इसे ही इस वीडियो में आपको फाइल जोर प्रॉड़ के रेट सब्सक्राइब करूंगा और इन आपको सजेस्ट करूंगा कि आप किस चीज में इइन्वेस्ट करें सबसे पहले मैं बात करता हूँ rates के अबादे से तो पांच-परला四ा फाइल्स के अबात कीजिए तो पांच-परला फाइल का rate 26 lakh 25.000 है 10 मभला के हवाले से बात कीजिए तो 43.75.000 है एक कनाल के अबात कीजिए तो 70 lakh market में asking हो रही है ऐसे ही अगर बात करें DHA गुचनावाला के पांच मरला प्लॉट के हवाले से तो मिनीमम 28 लैक से लेकर मैक्सिमम हमें 38 लैक तक प्लॉट जो है बेतरीन लोकेशन पे मिल जाता है आठ मरला के हवाले से बात कीजेए तो आठ मरला का रेट 45 से लेकर 55-60 लैक वेंविधे में हैं मक्सूस से वर्लॉट हैं सिरफ के वन सेक्टर में 10 लैक सिटिए अ मार्किट में 55 लैक से लेकर 70 lаки प्लॉट मिल जाता है एक कनाल के हवाले से अगर हम बात करें तो एक कनाल का प्लॉट हमें मिनीमम 90-95 लाइक से लेकर मैकसिमम हमें एक करोड पांच एक करोड दस लाक रुपे तक मिल जाता है इसमें सबसे पहले मैं आपको पताता चलूँ फाइल है या यह गुझ्रावाला का प्लॉट है इसके बेस्ट रेट सायर में आपको भी 27 लाक रुपे में आपको और जो है प्राइवेट प्लाट आपको मार्किट में नहीं देंगर प्राइवेट सुसाइटी में नहीं मिलता तो इतो डिफेंस हाउसिंग अथोरटी है जि को जरूर बाइन करें सबसे पहले मैं आपको पता चलूँ Declares करने का या ये हैं आकशा इंवेस्ट्मेंट करने का मक्सदर यह चीज को बेत्रीन रेड़ पेड़ करते हैं मिसाल के तोर पे DHA गुज्रावाला की 5 वाला की फाइल का रेट 47 लाग पे था इस टेंग 26 लाग पे है तो आप इसका डिफरेंस देख लें वापस अगर मार्किट बेतर होती है तो प्राइवेट सुसाइटी में इतने का प्लॉट नहीं मिलता जितना DHA गुज्रावाला में है तो इस टेंग बेतरीन इंवेस्मेंट का टाइम है देन आपको अच्छा प्रोफिट हो सकता है तो मेरा दिया गया नंबर आपको स्क्रीन पे आप काल करके उसका में फ्रॉट भॉर्ला की क्योय आपके अपने प्लॉट की क्योयरी जो है फाइल से के रीट्स ले सकते हैं उसके आप असेस्मेंट ले सकते हैं अपने प्लॉट की किसी भी कैटेगरी की पांस मरला, आठ मरला, दस मरला, एक कनाल, इंशालो उतला हमारे प्लैटफॉर्म से आपको बेहतरीन रेट्स मौया किये रहेंगे, थैंक यू सो मच, अपना ख्याल रखिएगा, अल्ला हाफिज।